नमस्कार। उत्तर प्रदेश की नोएडा पुलिस ने एक ऐसी महिला को गिरफ्तार किया है जो खुद को अधिकारी बताती थी। कभी आईएफएस, कभी आईएएस तो कभी आईपीएस बनकर पुलिस अधिकारियों पर स्पूफिंग कॉल के जरिए दबाव बनाया करती थी। इन कॉल के जरिए अपना काम करवाने का दबाव बनाती रही। उसने अपनी प्रोफाइल पिक्चर भी आईपीएस ऑफिसर की वर्दी में लगा रखी थी। पुलिस को उस पर शक तब हुआ जब उसने एक मामले की पैरवी करते हुए नोएडा के 142 थाना इंचार्ज को फोन कर दबाव बनाया था। सेक्टर 142 थाना पुलिस ने मामले की जांच की और आरोपी महिला जोया खान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस जांच में यह भी सामने आया कि यह महिला काफी पहले यूपीएससी की परीक्षा दे चुकी है। उसमें फेल होने के बाद उसने खुद को फर्जी आईएएस, आईएफएस और आईपीएस बनाकर नोएडा, गाजियाबाद और गुरुग्राम के कई जगहों पर अधिकारियों पर दबाव बनाया और एस्कॉर्ट की भी मांग किया करती थी। पुलिस पूछताछ में पता चला है कि स्पूफिंग कॉल का इस्तेमाल कर यह महिला लोगों और पुलिस अधिकारियों पर दबाव बनाने का काम करती रही। वह आवाज बदलकर भी पुलिस को झांसा देती थी। जब वह गुरुग्राम या गाजियाबाद में होती तो वहां अपने लिए एस्कॉर्ट की मांग किया करती थी। इस महिला ने एक मामले के सिलसिले में थाना सेक्टर 142 एसएचओ को भी कॉल किया था। उसने अभिषेक जैन नाम के एक युवक को भी रॉ और एंटी करप्शन ब्यूरो के नाम पर धमकाया था। जांच में जो सामने आया कि महिला ने कॉल के लिए दुबई के एक सर्वर का इस्तेमाल किया था। पुलिस जांच में महिला की सच्चाई सामने आ चुकी है। उसके खिलाफ नोएडा के थाना बिसरख, मेरठ के थाना सिविल लाइंस और गुरुग्राम के थाना सेक्टर 29 डीएलएफ पर मामले भी दर्ज किए गए हैं। दरअसल स्पूफिंग कॉल के जरिए कोई भी धोखाधड़ी की जा सकती है, जिसके जरिए किसी के नंबर का गलत इस्तेमाल बिना उसकी जानकारी के किया जा सकता है। यह कॉलर आईडी बदल देता है, जिससे ऐसा प्रतीत होता है कि शातिर किसी विश्वसनीय नंबर से कॉल कर रहा है। इस खबर में इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार। चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।